अब जैसे अभी एक स्पर्धा और्गेनाईज हुई है आजादी का अम्रित महोत्सव अब आजादी का अम्रित महोत्सव उसमें तीन चीजे कही है जो आप सामान्य मानवी से करवा सके एक कि आजादी के अम्रित महोत्सव के निमित रंगोली स्पर्धा लेकिन रंगोली भी सुन्दरिये के साथ जुड़ी हुई रंगोली नहीं आजादी की आंदोलन की किसी ने किसी गटना से जुड़ी हुई रंगोली अगर ये पुरे शहर में आप परधा करें आने वाले सब्वी जन्वरी तक इसको बड़ा माहोल बनाएं देखिए बदल हो सकता है और नहीं हो सकता है उसी प्रकार से आपके शहर में आजादी के अंदोलन में जो हुआ हो उसके लिए कुछ गीत लिखे जाए आपके शहर में अजारी के आमदुलन में गटी गटम के समन कुछ गीट लिखे जाए उन गीतों किस परदा हो आपके राजे के अंदर जो गटना गटी है उसके गीतों किस परदा हो देश की महान गटना ओको जोड़ करके उन परदा हो आप देखिये बदलाव होगा कि नहीं होगा उसी प्रकार से हमारी माता और बहनों को जोड़ने का एक बड़ा कारकम हो सकता है हमारी आप पुरानी परंपराती लौरी गाने की बच्चे जो नवजाद सिशू होते थे लौरी गाते हर घर में माताई बहने अब क्या हम आदुनिक लौरी बना सकते हैं आदुनिक रूप से भावी भारत कैसा होगा 2047 में जब देश 100 साल का होगा तो वो कौन सपने होंगे जो आज बच्चा जो पैदा हुआ है जिसको उसकी मा लौरी सुना रही है तो उजवल भविश्य की लौरी सुनाएं और उसको संस्का करें कि देखो हम सबने मिलकर के 2047 में जब हिंदुस्तान सो साल के अजाजी के बरस मनाएगा तो ऐसा ऐसा करेंगे ऐसा कर सकते हैं क्या